उत्तर प्रदेश की छवि ऐसी बनाई हुई है और भरपूर गुंडा राज, डकैती, ये बहुत खतरनाक जगह है। यूपी की छवि को बिगाड़ कर रख दिया है। उत्तर प्रदेश के पहाड़ी इलाकों को अलग करके, और उत्तर प्रदेश में अनेकों भारत रत्न हैं। लोग कहते हैं उत्तर प्रदेश यानी ऊतों का प्रदेश, और उत्तर प्रदेश का नाम आते ही लोगों के मन में एक भाव आता है, और वो भाव क्या है? चोरी, डकैती, लूटमार, फिरौती, कमजोर कानून व्यवस्था और भरपूर गुंडा राज। और ऐसा लगता है कि आम आदमी का जीवन तो वहां पर नर्क है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये तो केवल मीडिया और फिल्म जगत ने उत्तर प्रदेश की छवि ऐसी बनाई हुई है कि लोगों को लगता है कि ये बहुत खतरनाक जगह है। यूपी पर बनी मशहूर फिल्मों ने यूपी की छवि को बिगाड़ कर रख दिया है, जैसे शोले, मिर्जापुर, गंगाजल, बंटी और बबली, राजनीति, दबंग, लखनऊ सेंट्रल। लेकिन मैं ये बात कहता हूं कि राम के आदर्शों का प्रदेश ये आधार है और कबीर के दोहों का निकलता यहीं से सार है। राजनीति में जीत का उड़ता यहीं से विमान है और श्याम की बांसुरी की धुन आज भी वृंदावन में विद्यमान है। भारत के उत्तर में स्थित उत्तर प्रदेश भारत का चौथा सबसे बड़ा राज्य है, लेकिन जनसंख्या के आधार पर यह भारत का पहला राज्य है। और उत्तर प्रदेश की सीमा नौ राज्य और एक देश से लगती है, और ये नौ राज्य हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, दिल्ली, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार और झारखंड, और अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है। उन्नीस सौ सैंतीस में ब्रिटिश सरकार ने छोटे-छोटे राज्यों को जोड़कर एक यूनाइटेड प्रोविंस बनाया और उन्नीस सौ पचास में इसको उत्तर प्रदेश के नाम से जाना गया। और सन दो हज़ार में उत्तर प्रदेश के पहाड़ी इलाकों को अलग करके एक उत्तरांचल राज्य बनाया गया। यूपी को भाषा और संस्कृति के रूप में जाना जाता है। वैसे तो हर ढाई कोस पर उत्तर प्रदेश में भाषा और पानी बदल जाता है। इसके अलावा उत्तर प्रदेश में ब्रिज भाषा, अवधी, बुंदेलखंडी, कन्नौजी, भोजपुरी बोली जाती है। यहाँ तक कि महान कवि सूरदास, रसखान, अमीर खुसरो ने भी अपने काव्यों में ब्रिज और अवधी भाषा का प्रयोग किया है। और सूरदास की तो एक रचना जो ब्रिज भाषा में लिखी गई है बहुत फेमस है कि मैया मोरी मैं नहीं माखन खायो। भारत के महान काव्य जैसे रामायण, रामचरितमानस और महाभारत भी उत्तर प्रदेश में ही लिखी गई है। आपको ये पता होना चाहिए कि भारत में स्वतंत्रता संग्राम की जो पहली शुरुआत हुई वो उत्तर प्रदेश के मेरठ जिले से हुई थी और बड़े-बड़े स्वतंत्रता सेनानी भी उत्तर प्रदेश से थे, जैसे राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाकुल्ला खां, चंद्रशेखर आज़ाद, राम मनोहर लोहिया, इन क्रांतिकारियों ने देश की आज़ादी में बहुत बड़ा योगदान दिया। और लखनऊ शहर तो अपनी तहजीब और खुशहाली के लिए जाना जाता है। आपने सुना होगा ना कि मुस्कुराइए आप लखनऊ में हैं, और बड़े प्यार से कहते हैं आइए जनाब तशरीफ़ लाइए, आइए जनाब तशरीफ़ रखिए, पहले आप, पहले आप। यहाँ तक कि अगर गाली भी किसी को देनी है ना, वो भी बड़े तहजीब के साथ देते हैं। और उत्तर प्रदेश में मुग़लों ने भी बहुत खूबसूरत इमारतें बनाई हैं, जैसे ताजमहल, आगरे का किला, फतेहपुर सीकरी, बड़ा इमामबाड़ा, यहाँ तक कि सबसे पुराना लखनऊ का चिड़ियाघर, दुधवा नेशनल पार्क, सबसे बड़ा रेलवे नेटवर्क और दुनिया का सबसे बड़ा स्कूल जहाँ पर पचपन हज़ार बच्चे और चार हज़ार पाँच सौ स्टाफ है, वो भी उत्तर प्रदेश में है। बनारस में स्थित काशी विश्वनाथ मंदिर बारह ज्योतिर्लिंगों में से एक है। और लजीज खानपान उत्तर प्रदेश की पहली पसंद है, जैसे दूध, दही, कबाब, बिरयानी, बनारसी पान, रबड़ी, चाट, मिठाई। शिक्षा के क्षेत्र में भी अनेकों विश्व स्तरीय संस्थान उत्तर प्रदेश में हैं, जैसे A M U Aligarh Muslim university, Banaras विश्वविद्यालय, चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी और आगरा यूनिवर्सिटी। वो कहते हैं ना कि दिल्ली की सत्ता का जो निर्णय है ना, वो उत्तर प्रदेश से होता है। इसीलिए अब तक बारह में से आठ प्रधानमंत्री उत्तर प्रदेश से ही चुनकर आए हैं। और उत्तर प्रदेश में अनेकों भारत रत्न हैं, जैसे अटल बिहारी वाजपेयी, जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, भगवान दास, राजश्री पुरुषोत्तम दास टंडन, पंडित मना मदन मोहन मालवीय। ये वो लोग हैं जो हमारे देश के भारत रत्न हैं। राजनीति में ही नहीं, हर क्षेत्र में उत्तर प्रदेश के लोगों का बोलबाला है, जैसे सदी के महानायक अमिताभ बच्चन, नवाजुद्दीन सिद्दीकी, अनुष्का शर्मा, कैलाश खेर, सुरेश रैना, नसीरुद्दीन शाह, अनुराग कश्यप, बिरजू महाराज और हॉकी के महान जादूगर मेजर ध्यानचंद और खेल रत्न जीतू राय भी उत्तर प्रदेश से हैं। यहाँ तक कि यूपी के मधुपट्टी गांव में पिचहत्तर परिवारों में से सैंतालीस परिवारों के लोग आईएएस ऑफिसर हैं। आज हर भारतवासी को ये पता है कि विश्व का सबसे बड़ा मेला कुंभ मेला उत्तर प्रदेश में लगता है, जिसमें हर साल बारह करोड़ से ज़्यादा सैलानी आते हैं। उत्तर प्रदेश की कुल जनसंख्या के तिहत्तर प्रतिशत लोग कृषि कार्य से लगे हुए हैं, इसीलिए कृषि का बहुत बड़ा उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है। और कृषि नहीं, बिजनेस के अलग-अलग क्षेत्र में उत्तर प्रदेश का बहुत बड़ा योगदान है। मुरादाबाद, जिसको पीतल नगरी भी कहते हैं, वहाँ पर ब्रास का सबसे बड़ा व्यापार किया जाता है और पूरे भारतवर्ष का चार हज़ार करोड़ का एक्सपोर्ट केवल मुरादाबाद से होता है। और फिरोजाबाद की चूड़ियाँ, ग्लास फैक्ट्री, कानपुर का लेदर वर्क पूरे विश्व में फेमस है। पुरदिलपुर के मोती, लखनऊ की चिकनकारी और बड़ी-बड़ी इंडस्ट्रीज़ उत्तर प्रदेश में है। Edible oil, paper, cement, aluminium, railway equipment, glassware, handicraft और हैंडलूम। यूपी के लोग नई बिजनेस अपॉर्चुनिटी को बहुत जल्दी समझ जाते हैं, इसीलिए आज हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड, जिसमें हम stainless steel modular kitchen, bathroom vanity, wardrobes और स्टील इंटीरियर का काम करते हैं, बहुत सारे एसोसिएट, एफएलबी और डीलर उत्तर प्रदेश में भी हैं, जो हमें बहुत सारी लीड देते हैं और बहुत अच्छा बिजनेस हम उत्तर प्रदेश से करते हैं। इसीलिए लोग भी लगातार हमारे फ्रेंचाइजी शोरूम खोलने के लिए उत्तर प्रदेश में इंटरेस्ट दिखा रहे हैं। इसलिए अगर आप हमारी कंपनी मेटास ओवरसीज लिमिटेड के ब्रांड मेटास लाइफस्टाइल से जुड़ना चाहते हैं, बिना किसी इन्वेस्टमेंट के या एक छोटी सी इन्वेस्टमेंट के साथ बिजनेस का शुभारंभ करना चाहते हैं, तो बोर्ड पर दिए हुए नंबर पर व्हाट्सएप करें। आपका नाम, सारी की सारी इंफॉर्मेशन व्हाट्सएप के माध्यम से आप तक पहुंच जाएगी। मेरा आपसे रिक्वेस्ट है, इस नंबर पर कॉल ना करें, केवल व्हाट्सएप करें और जो मैसेज आपको रिप्लाई में आया है उसको फॉलो करें, चीज़ों को सीखें, समझें, उस पर अमल करें और एक बिना इन्वेस्टमेंट या नॉमिनल इन्वेस्टमेंट के साथ एक बेहतरीन बिजनेस की अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करें। इसके अलावा आपके मन में डीलरशिप, फ्रेंचाइजी या एक्सक्लूसिव फ्रेंचाइजी शोरूम खोलने से संबंधित कोई भी प्रश्न है, तब भी आप इस नंबर पर व्हाट्सएप करें, आपका नाम और सारे इंस्ट्रक्शन को फॉलो करें। फ्रेंचाइजी, डीलरशिप, एफएलबी और एसोसिएट से संबंधित सारी जानकारी मैसेज के माध्यम से आप तक पहुंच जाएगी। हमारा कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो और कोई भी नई बिजनेस अपॉर्चुनिटी मिस ना हो, उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में लिखकर उत्तर प्रदेश के बारे में आप और आपके दोस्त क्या सोचते हैं हमें ज़रूर बताएं। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।